एक टन छड़ का मूल्य 50000 रुपये हो तो एक किलो छड़ का मूल्य कितना होगा? दोस्तों पहले आपको ये पता होना चाहिए कि एक टन बराबर कितने किलो होता है, एक टन बराबर कितने किलो होता है। आपको बता दूं कि एक टन बराबर एक हज़ार किलो होता है, एक हज़ार किलो बराबर एक टन होता है। तो एक हज़ार किलो छड़ का मूल्य 50000 रुपये दिया हुआ है तो एक किलो छड़ का मूल्य कितना होगा? तो आपको क्या करना है, 50,000 में 1000 से भाग देना है। 50,000 में 1000 से आपको क्या करना है, भाग देना है। तो कितना बार में, 50 बार में, यानी एक किलो छड़ का दाम कितना निकला, 50 रुपये। देखिए 50 रुपये यहाँ बी ऑप्शन में दिया हुआ है, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर है।